अक्सर ऐसा होता है जब मैं सोने जा रही हूँ ना या मैं गहरी नींद में जा चुकी होती हूँ तभी एक ऑर्डर आ जाता है। तो बस वही हुआ था इस दिन भी, मतलब मैं सो गई थी, ऑलमोस्ट सो गई थी, बहुत ही अच्छी नींद में थी, तभी एकदम से ऑर्डर बजा जिसके अंदर था एक प्लेट इडली सांभर का। तो मैंने कहा चलो ऑर्डर आया है तो उसे तो देना है ही, तो बस इसीलिए मैं जल्दी जल्दी उठी, मैंने सांभर इडली पैक किया और फिर मैंने तभी चेक किया कि सांभर में सिर्फ अब एक प्लेट और बचा है और ऑर्डर कभी भी कितने भी प्लेट्स का आ सकता है ना, तो हमें अपने साइड से तैयार रहना चाहिए। तो फिर मैंने कहा चलो अब उठ ही गई हूँ, दो ढाई बज रहा था, मैंने कहा उठ ही गई हूँ तो चलो सांभर के लिए सब्जियाँ भी काट लेती हूँ और बाकी तैयारियाँ भी कर लेती हूँ, या हो सके तो अगर मन किया तो सांभर रात में बना लेती हूँ, ऐसा सोच कर उठी थी। फिर मैंने देखा फ्रिज में थोड़ी सी सब्जियाँ और हैं जो कि पाव भाजी की है, तो मैंने कहा चलो मुझे पाव भाजी भी ऐड करना ही है अपने मेन्यू में, तो क्यों ना आज अब जाग ही रही हूँ तो ये सब काम इकट्ठे कर लेती हूँ। तो बस मैंने वही सोचा कि चलो सांभर और पाव भाजी इकट्ठे बन जाएगा, रात में यूटिलाइज़ हो जाएगी। और आपको पता है अगर आप कोई भी नई चीज़ स्टार्ट करते हो तो उसमें आपको टाइम देना पड़ता है, अपना टाइम, पैसा तो इन्वेस्टमेंट होता ही है, पैसा तो इन्वेस्ट करना ही पड़ता है आपको, लेकिन साथ ही साथ आपको अपना पूरा टाइम भी इन्वेस्ट करना पड़ता है, तभी उस चीज़ में आपको ग्रोथ मिलेगी, चाहे वो यूट्यूब हो चाहे वो मेरा CLOUD kitchen हो। तो अगर मैं इसको टाइम दे रही हूँ तभी वो ग्रो करेगा, अदरवाइज़ नहीं करेगा। फिर मैंने कहा चलो सांभर भी दिखाई देती हूँ आप लोगों को। सांभर और पाव भाजी की भाजी मैंने रात में तैयार कर ली थी।
बाल मेरे कितने ऑयली ऑयली हो रहे हैं ना। मौसम चेंज हुआ है ना तो डेली डेली मतलब हर दूसरे तीसरे दिन भी हेयर वॉश करने का मेरा मन तो नहीं करता है गाइस। मौसम देखो क्या हो रहा है, मतलब धूप ज़रा सी थोड़ी देर के लिए धूप निकली थी, उसके बाद बंद हो गई धूप, और अब ऐसे ही है, सुबह से ऐसे ही मौसम हो रहा है। तो guys hello, welcome back to my channel. मैं हूँ रेनू और आप देख रहे हैं मेरा channel Renu Singh vlogs. Vlogs मैंने ऐड नहीं किया है, लेकिन हाँ मेरे चैनल पर आपको व्लॉग्स ही देखने को मिलेंगे। तो गाइज़ मॉर्निंग में आप लोगों से को थोड़ा बहुत मैंने दिखाया था मैं क्या कर रही थी, कितने बजे कर रही थी। एक्चुअली मैं पूरी रात सो नहीं पाई हूँ। मैं दो बार मैंने ट्राई किया कि चलो सो जाते हैं, ऑर्डर्स आ नहीं रहे हैं, तो जैसे ही मैं लेटती और नी, मैं नींद में पहुँचती ना, गहरी नींद में, तभी ऑर्डर बज पड़ता। तो मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं, उठ जाते हैं। दो बार ऐसे वो नींद ख़राब हो गई, तो फिर मैंने सोचा एक काम करो यार, छोड़ो नहीं सोते हैं, जो चीज़ें थोड़ा सा स्टॉक आउट हो गई है ना, जैसे कि सांभर ख़त्म था, पाव भाजी की भाजी ख़त्म थी, ये सब चीज़ें ऐड कर मतलब बना लेते हैं, खाली बैठे तो बना ही लेते हैं। तो बस वही किया मैंने, रात भर बैठ के <laughs> सब्जियां काटी सांभर की, सांभर बनाया, चटनी बनाई, फिर पाव भाजी की भाजी तैयार की। उसी में पाँच साढ़े पाँच बज गए थे। फिर छः बजे जाके मैं सोई हूँ। सुबह वैसे ऑर्डर्स आते हैं, लेकिन आज ऑर्डर नहीं आए, तो मैंने कहा चलो ठीक है सो लेते हैं। नौ साढ़े नौ बजे सोकर उठी थी। उसके बाद आपको पता ही है हाउस वाइफ हूँ, घर के बहुत सारे काम होते हैं, झाड़ू पोछा बर्तन चूल्हा चौका, ऐसे बोलते हैं ना, वो हो गया। फिर लड्डू को खिलाना पिलाना, नहलाना धुलाना, अपना नहाना धोना, मतलब बहुत सारे काम थे। किचन भी बनाया था ना, बर्तन वॉश नहीं किए थे, ऐसी सो गई थी। फिर उठ के बर्तन भी वॉश किए, किचन भी क्लीन किया, बहुत सारे काम किए और अब जाके मैं फ्री हुई हूँ। फ्री क्या हुई हूँ मतलब मैंने इससे पहले भी सोचा था एक बार कि व्लॉग स्टार्ट करते हैं, लेकिन हुआ ये कि ऑर्डर आ गया उस टाइम पर। और ऑर्डर था, मतलब मैंने रखा है एक प्लेट बॉयल्ड एग, उसमें चार अंडे होते हैं, तो वो दो प्लेट बॉयल्ड एग और इडली सांभर की एक प्लेट। अच्छा गाइज़, आप एक बात बताओ, मतलब मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम ये आ रही है कि जब मेरे पास ऑर्डर आता है बॉयल्ड एग का, तो आ, मुझे उसमें टाइम मिलता है दस मिनट। मतलब दस मिनट में मुझे बॉयल्ड एग पैक कर, बॉयल करके, कट करके, छिलके उतार के, कट करके, उसमें टमाटर प्याज वगैरह सब कुछ डाल के वो सब देना है। तो चलो ठीक है, दस मिनट में तो अंडे उबलते ही नहीं हैं, क्योंकि मैंने टाइम चेक करके एक दिन देखा था, दस मिनट के अंदर ना, अगर मैं दस मिनट में अंडे उबाल के उतार लेती हूँ ना, तो उसके अंदर जो येलो वाला होता है ना, वो ठीक से पकता नहीं है। तो यार मैं उसके लिए क्या कर सकती हूँ, मतलब कुछ ऐसी चीज़ उसमें डालो कि अंडे जल्दी उबल जल्दी उबल जाएँ, या कुछ और ट्रिक है अगर आप लोगों के पास तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना कि क्या कर सकते हैं ताकि अंडे थोड़ा जल्दी उबल जाए। और मैं हाई फ्लेम पे चढ़ाती हूँ अंडे, साथ में मैं एक चीज़ का ध्यान रखती हूँ कि जो बर्तन है ना वो बहुत ही पतला घिसा हुआ बर्तन मैं यूज़ करती हूँ, क्योंकि उससे क्या होता है ना, बर्तन जल्दी गर्म होता है, बर्तन के अंदर का सामान बहुत जल्दी गर्म होता है, तो पानी भी जल्दी बॉयल हो जाता है, अंडे भी ज़्यादा देर तक बॉयल होते हैं। लेकिन तब भी दस मिनट में ना वो अंदर से वो येलो जो होते हैं ना, वो गीले गीले से लगते हैं, मतलब पके हुए नहीं लगते, अनकुक्ड लगते हैं। तो उसका कोई सॉल्यूशन है तो प्लीज़ मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। और मेरे बाल बहुत ख़राब लग रहे हैं, ऑयली ऑयली हो रहे हैं, वाइट बाल भी आ रहे हैं, हेयर टचअप करना पड़ेगा, लेकिन मौसम ऐसा है ना, मन ही नहीं करता। आप देख रहे हो मौसम, यार आपकी दोस्त बूढ़ी हो गई है। मेरे को ना ये वाइट वाले हेयर्स वाली जो प्रॉब्लम है ना, ये बचपन से ही है, शायद सिक्स या सेवन क्लास से ही है। मेरे एक दो बाल वाइट थे ही, लेकिन ठीक है, क्या करना है यार, शादी हो गई, बच्चा हो गया, अब क्या करना है। चलो अंदर चलते हैं। लड़के को मैंने एक घंटे पहले अंडे बॉईल करके दिए थे, जो कि अब तक ख़त्म नहीं हुए। ये क्या अमरीश पुरी बने हुए हो, ये क्या अमरीश पुरी बने हो? देखो लड्डू, आपके एग्स अभी तक फिनिश नहीं हुए, ऐसे खाते हो कोई? मतलब अब क्या बोले यार इस लड़के को, कितना तो समझाती हूँ जल्दी जल्दी खाया करो, जल्दी जल्दी खाया करो, लेकिन ना, इसने वही इस खाने को एकदम बैंड बजा के खाना है। तो गाइस मेरे ना कुछ कंटेनर्स ख़त्म हो रहे हैं, मैं जाती हूँ लिस्ट बनाती हूँ कौन से कंटेनर्स ख़त्म हो रहे हैं, कम पड़ रहे हैं। तो फ़िलहाल अभी हम मार्केट तो नहीं जा पाएंगे, जो नियर बाय ऐसी शॉप्स होती है ना जहाँ पे पैकेजिंग का सामान मिलता है, थोड़े महंगे मिलेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल क्या ही कर सकते हैं। इतना दूर जाने का के लिए टाइम भी पूरे दिन का होना चाहिए, जो कि ना कि मेरे पास टाइम है ना मेरे हस्बैंड के पास अभी इतना टाइम है कि पूरा दिन निकाल के हम लोग मार्केट जाएं और सस्ते कंटेनर्स लेकर आएँ। सस्ता भी क्या, बहुत फ़र्क नहीं होता है, थोड़ा बहुत फ़र्क होता है, मुझे ऐसा लग रहा है। उतना तो हम किराए में ही खर्च कर देते हैं। तो मैं उनकी लिस्ट बना लेती हूँ और मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर में। नवाब भी देख लो, यहाँ देख लो, वहाँ देख लो, क्या हालत कर दी है मेरे घर की, बेडरूम बना दिया इसको। लो चाय पियो। बेडरूम, आपने सोफे को बेडरूम बना दिया, बनाया है। लो इसमें से निकाल लो। आपने, अभी आपने डांटा उसको, वो मुझे कह रहा है, वो मुझे बोल रहा है मम्मी पापा मेरे को डांटते रहते हैं इसलिए मैं गुस्सा हो गया हूँ। गंदी बात। पापा छोड़ो उसको। इतनी सारी पप्पी का ये लड्डू के गाल गीले कर दिए, छी यार, पूरी थुक्की थुक्की लग गई लड्डू के फेस पे, छी छी।
थुक्की लगा दी मैंने। छी।
चलो जल्दी आओ।
मुझे आप हैप्पी करा तब सुनूंगा।
<laughs> मैं, मैं हैप्पी करूँ फिर सोओगे?
हाँ, हैप्पी कराऊँ।
ठीक है, हैप्पी कराऊँ आपको? आप हैप्पी नहीं हो?
हाँ।
दिखाना फेस अपना, दिखाओ तो हंस क्यों रहे हो? हो गए हैप्पी? पापा क्यों गुदी गुदी कर रहे हो? आओ हैप्पी हो गए ना, आ जाओ। अच्छा मम्मा, मम्मा हगी कर लेगी तो लड्डू हैप्पी हो जाएगा, आ जाओ। पापा की
2,000 years later.
Guys रात के तीन बज रहे हैं और मेरे किचन का हाल आप देख सकते हो। तो देख लिया आपने किचन का हाल क्या हो रखा है। आ, मतलब मैं सो गई थी और फिर एक ऑर्डर आया तो मुझे उठना पड़ा, फिर वो ऑर्डर कंप्लीट किया था। आ, मतलब डिलीवरी जो बॉय है यानी कि राइडर को मैं देख कर आई हूँ, तब तक एक और ऑर्डर बच पड़ा, वो मैंने कंप्लीट किया और वो भी दिया। और अब मैंने कहा कि वह दिखा दूँ आप लोगों को कि मेरे किचन का हाल क्या हो चुका है। मैगी बनाई थी वो है, सांभर गरम किया था वो है, आलू का पराठा उसका बर्तन है ये, और इडली बनाई थी जो कि ये इडली का बैटर इसमें मिक्स किया था, वड़े पाव का जो वड़ा था वो तला था, और बस इतने से काम में किचन का ये हाल हो जाता है। मतलब आप कितना भी ऑर्गेनाइज्ड करो लेकिन किचन ऐसे ही हो जाता है वापस से। और आज संडे हो चुका है, नहीं सैटरडे स्टार्ट हो चुका है और सैटरडे अभी तक दो ऑर्डर्स आ चुके हैं। दो भी क्यों, तीन ऑर्डर्स आ चुके हैं। एक चिकन की थाली आई थी, वो शायद साढ़े बारह के आसपास आ गया था उसका ऑर्डर। उसके बाद फिर इडली का आया था और अभी मैगी का आया था। अब मतलब इतनी बार आपको उठना पड़ता है तो आपको क्या ही नींद पूरी होगी ना रात में। तो पता है आ, मैं ये कह रही थी कि आ, रात में मुझे सोना ठीक नहीं लग रहा है क्योंकि रात में ठीक ठाक ऑर्डर्स आ जाते हैं। दिन में मोस्टली सुबह के टाइम पे मेरे पास ज़्यादा ऑर्डर्स आते नहीं हैं। मतलब ब्रेकफास्ट टाइम जो होता है ना ग्यारह बारह बजे तक मेरे पास ऑर्डर्स नहीं आते हैं। तो आ, <coughs> उस टाइम पर मैं सो लेती हूँ। थोड़ा सा काम और थोड़ा सा मेरा रूटीन और थोड़ी सी चीज़ें गड़बड़ चल रही हैं, लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं। जिस टाइम ऑर्डर्स आते हैं उस टाइम पर मैं अपना CLOUD kitchen बिल्कुल बंद करने का सोच भी नहीं सकती हूँ। रात में मोस्टली आते हैं तो मैं रात में मैं ट्राई करती हूँ कि मैं पूरी रात, मतलब मेरा वैसे CLOUD kitchen पूरे दिन खुला रहता है, पूरे दिन पूरी रात, लेकिन आ, कहीं जाना हुआ तो उसके अकॉर्डिंगली फिर मुझे थोड़ा सा करना पड़ता है। अदरवाइज़ मैं रात को तो पूरा ओपन करके रखती हूँ क्योंकि रात में ही मोस्टली ऑर्डर्स आते हैं और नींद और आराम और बाकी के काम जो होते हैं ना वो मैं दिन में कर लेती हूँ। सोने वाला काम मैं सुबह कर लेती हूँ और दिन में मेरे पास काफ़ी टाइम होता है तो मैं घर के भी काम और CLOUD kitchen की भी जो चीज़ें ख़त्म हो रही होती है वो मैं एडजस्ट कर लेती हूँ, बना बना लेती हूँ। तो बस ऐसे ही चल रहा है फ़िलहाल। और इस हफ्ते की मेरी सेल थोड़ी सी डाउन गई है। रीज़न ये कि किटी के वाले दिन मेरा मतलब पूरे दिन बंद था और उसके बाद फिर नेक्स्ट डे हम लोग हस्बैंड के फ्रेंड की बर्थडे पार्टी में चले गए थे, तो पूरी रात ऑलमोस्ट तीन साढ़े तीन तक तो मेरा बंद ही था। उसके बाद फिर मेरे इन लॉज़ के यहाँ से मतलब मेरे देवर देवरानी आ गए थे, पूरा दिन वो लोग थे, तो थोड़ा सा मतलब कभी शॉपिंग करने जाना था, कभी कुछ कभी कुछ, तो उसकी वजह से भी उस दिन भी आधा आधा दिन बंद ही था। और जब लगातार आपका तीन चार दिन बंद रहता है ना, मतलब मैक्सिमम टाइम बंद रखते हैं ना आप, मुझे लगता है उससे ऑर्डर्स आने कम हो जाते हैं। क्योंकि लास्ट टाइम भी हुआ था जब मैं अपने इन लॉज़ के यहाँ गई थी ना, तब भी बीच में दो चार दिन का गैप हो गया था, तो उसके बाद जब मैंने ओपन किया था तो ऑर्डर्स थोड़े कम हो गए थे, लेकिन उसके बाद फिर वो फ़्लो में आ जाता है। तो वही हुआ था, वही हुआ इस वीक कि इतनी सारा गैप्स हो गए और जिसकी वजह से मेरा थोड़ा सा फ़्लो ऐसे हो गया। लेकिन एनीवेज गाइस, और आज का जो व्लॉग है उसमें ज़्यादा कुछ दिखा नहीं पाई हूँ कि क्या किया क्या नहीं किया, क्योंकि थोड़ा सा ना बहुत दिनों के बाद जब गैप हो जाता है ना, मतलब व्लॉग करो तो समझ में नहीं आता कि व्लॉग शूट करना है। चीज़ें कर लेते हो आप तो याद आता है अरे यार व्लॉग नहीं बनाया, तो बस वही हुआ है आज। थोड़ा सा टाइम लगेगा, हो सकता है बहुत छोटा व्लॉग बने, लेकिन जो भी होगा एडजस्ट कर लेना, ठीक है। और अब मैं इस व्लॉग को यहीं एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे कल with a new video with a new day. तब तक के लिए bye bye and take care. पता है गाइज़ अभी क्या हुआ, मैं सोने जाती व्लॉग एंड करके और उसके बाद मेरे पास एक कॉल आता है।
उसमें नंबर शो था कि कोई लैंडलाइन नंबर है। तो मैंने कहा पता नहीं, और मेरे दूसरे नंबर पर, मतलब जिससे मेरे CLOUD kitchen रजिस्टर्ड है ना, उस नंबर पर नहीं, मतलब एयरटेल पे नहीं, मेरे जियो वाले नंबर पे कॉल आ रहा है। तो मैंने कहा पता नहीं है इस टाइम पर कौन कॉल कर रहा है, Customer केयर से क्यों कॉल आ रही है, कहाँ से आ रही है। तो मैंने कॉल पिक की और वो थी Zomato Customer केयर की कॉल। अब मेरा जो अभी लास्ट ऑर्डर गया ना, एग मैगी, एक एग मैगी थी और दो वड़ा पाव था। मैंने आपको बर्तन दिखाया ना, मैंने एग मैगी बनाई है। Customer कह रहा है उसको सिर्फ वड़ा पाव मिले, उसको कोई एग मैगी मिली ही नहीं है। तो Customer केयर से मेरे पास कॉल आया था कि Customer ने Complaint किया है कि उनको उनका ऑर्डर किया हुआ आइटम्स नहीं मिला, आइटम नहीं मिला है, तो आप वो कंफर्म कराएंगी। तो मैंने कहा मैंने खुद पैक किया है, आप राइडर से पूछ लो, वड़ा पाव का वेट कितना हल्का होता है और मैगी पैक करके तो, तो उसका वेट होता है, आप राइडर से पूछो वो हैवी था कि नहीं था। तो उन्होंने बोला कि चलो ठीक है, हम बात करते हैं, फिर आपको वापस से कॉल बैक करेंगे। मतलब इतनी छोटी छोटी चीज़ों के लिए लोग इतनी चिंदी बनी करते हैं यार, मैं क्या करूँ, क्या करूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा। मतलब एक तो रात में जागो, काम करो, ऊपर से इस तरह की भसड़ भी देखो। और पता है ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, मच्छर, बहुत मच्छर है यहाँ पर, ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, इससे पहले भी हो चुका है। मतलब एक बार जब मेरा नया नया CLOUD kitchen था ना, तब मैं तो बहुत घबरा गई थी, यार मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, मतलब अंदर से मेरे को ऐसी टेंशन होती, हाथ पैर ठंडे हो गए थे। फिर उसमें क्या हुआ था, मेरे पिज़्ज़ा का ऑर्डर आया था और मेरे पास एक पिज़्ज़ा बेस कम था, तो मैंने बाकी तो दे दिए थे, एक कम था तो मैंने Customer को खुद से कॉल किया क्योंकि उनका नंबर हमारे पास फ्लैश हो जाता है। मैंने कॉल किया और मैंने उनसे पूछा कि सर आपने जो पिज़्ज़ा ऑर्डर किया सिंगल टॉपिंग वो सस्ता है और हमारा जो स्पेशल मिस्टर चीज़ बर्गर मेरे पहले मेरे मेन्यू में था, अभी नहीं है, उसको मैंने हटा दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा सेल हो नहीं रहा था वो, मतलब लोग बर्गर बहुत ही रेयर ही मंगाते हैं, तो मैंने उसको हटा दिया। तो मैंने कहा मैं उसके बदले में डेढ़ सौ रुपये का मिस्टर चीज़ बर्गर है, वो हमारा स्पेशल बर्गर है, मैं वो आपको भेज देती हूँ उसके बदले, अगर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो तो। नाइन्टी नाइन रुपये का पिज़्ज़ा, उसके बदले में डेढ़ सौ की चीज़ दी मैंने। Customer ने कहा मुझे हाँ, पेट भरने से मतलब है, आप कुछ ही भेज दो, बस टेस्टी होना चाहिए। और टेस्ट की मैं बता रही हूँ, मैंने बहुत ही टेस्टी बर्गर बना के मैंने
Later.
आप लोगों से बात करते करते ना अभी एक ऑर्डर आ गया था और ये ऑर्डर थोड़ा सा बड़ा अमाउंट था, मतलब जब 200 प्लस का ऑर्डर आता है तो वो थोड़ा सा बड़ा अमाउंट, मैं मुझे लगता है कि थोड़ा सा बड़ा ऑर्डर है। तो ये ऑर्डर टू एटी एट रुपीज़ का था। इसमें दो कोल्ड कॉफ़ी और एक वड़ा पाव और एक छोला कुल मटर कुलचा का ऑर्डर था, उसे बना के दे दिया। और हमने देखिए क्या रिंगटोन, क्या भयंकर रिंगटोन बजती है, मतलब एकदम इंसान जाग जाए, सोया हुआ भी जाग जाए इंसान। तो मैं बस वही बोल रही थी कि कस्टमर्स, कुछ कस्टमर्स ऐसे भी मिल जाते हैं यार, एक छोटी सी चीज़ के लिए, आप मैगी के लिए, फ्री की मैगी, मुझे पता है <coughs> उनको मैगी मिली है, मैगी खाने के बाद वो सोच रहे होंगे कि पैसा भी वापस मिल जाए तो सोने पे सुहागा हो जाए, लेकिन वो ये नहीं सोच रहे कि आपकी छोटी सी चीज़ की वजह से कस्ट सामने वाले का कितना नुकसान हो सकता है।
लेकिन ठीक है, उनको तो अपनी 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 पड़ी है, अब क्या ही बोल सकते हैं। लेकिन इस इस लाइन में आए हैं तो इस तरह के कस्टमर्स भी हमें डील करने पड़ सकते हैं। तो अगर आप इस लाइन में आते हैं तो बी रेडी इस तरह के कस्टमर्स को डील करने के लिए। एनीवेज गाइस, अब मैं जा रही हूँ, इस व्लॉग को एंड करना है मुझे, क्योंकि इस व्लॉग का मुझे को एडिट भी करना है और फिर अपलोड पे लगाना है और फिर मैं सोऊंगी। तो सोच रहे हो आपकी बहन कितनी मेहनत करती है, कितनी मेहनत, उसके बाद भी आप लोग लाइक नहीं करते वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, कमेंट तो दूर की बात है। एनीवेज गाइस, मुझे तो काम करना ही है ना, मैं जा रही हूँ अपना वीडियो एडिट करती हूँ और आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए bye bye and take care.